अभी आप सबी सात्यों से मुझे बात करने का मोका मिला जरा मुझे अच्छा लगा और शहर में विकास के जो काम हो रहे हैं जो निर्णे सरकार ने लिए हैं उनका लाव बनारस के लोगों को भी हो रहा है और यह सब कुछ हो रहा है तो इसके पीछे बाबा विश्वणाद क का ही आशिरवाद है और इसलिए जब मैं आज भले वर्चुली यहां आया हूँ लेकिन जो हमारे काशी की परंपरा है उस परंपरा को निभाए बिना नहम आगे जा सकते हैं और इसलिए अभी जो भी मेरे साथ कारकम में जुड़े हैं हम सभी एक साथ बोलेंगे हर हर महा दे धन्तेरस, दिपावली, अनकूट, गोवर्धन पुजा और डाला चटक आप सब लोगन के बहुत बदाई हो माता अन्पुर्णा आप सब के धन धान्य से समरुद्ध करें हमार कामना हो कि बाजारन में रोनक और बड़े मेरी काशी की गलियां गुल्जार हो और बनारसी साडियों का कारवार भी चमके कोरोना से लड़ते हुए भी हमारा किसान भाइन खेती पर खूब ज्यान दिहलन बनारसी नहीं पूरे पुर्वांचल में इह बार अगहनी फुसल अच्छी हो इकी खबर मितल हो किसान का परिशम स्वतर स्वतर के लिए नहीं बलकी पूरे देश के काम आवेला आप अन्य देवता लोगन का बहुत अभिनंदन हो कारकम में मेरे साथ जुड़े उत्तर प्रदेश के यश्रस्वी मुख्यमंत्री स्रिमान योगी आदितिनाज जी उपमुख्यमंत्री स्री केश्व पुरसाद मौर्य जी यूपी सरकार के मंत्री गांड विधायक गांड बनारस के सभी चुने हुए जन प्रतिनी दी गांड बनारस के मेरे प्यारे भाई और बहनो महादेव के आश्रिवाद से काशी कभी थमती नहीं है मा गंगा की तरह निरंग तर आगे बढ़ती रहती है कोरोना के कठीन काल में भी काशी अपने इसी स्वरूप में आगे बढ़ती रही कोरोना के खलाब बनारस ने जिस जीवरता से लड़ाई लड़ी है इस मुश्किल समय में जिस सामाजिक एक जुड़ता का परिचे दिया है वो सच मुच में बहुत ही प्रसंस्निया है अब आज इसी कडी में बनारस के विकास से जुड़े हजारों करोड रुपिय की परियोजनाओं का लोकारपन और सिलान्यास हो रहा है वैसे ये भी महादेव का आशिरवादी है जब भी कासी के लिए कुछ नए कारियों के शुरुवात होती है पुराने कई संकल पर सिद्ध हो चुके होते हैं यानि एक तरफ सिलान्यास तो दूसरी तरफ लोकारपन आज भी लगबग 220 करोड रुपिये की 16 योजनाओं के लोकारपन के साथ सा करीब 400 करोड रुपिये की 14 योजनाओं पर काम शुरू हुआ है मैं सभी विकास कारियों के लिए बनारस के लोगों को बहुत बढ़ाई देता हूं काशी में उत्तर प्रदेश में बिना रुके बिना ठके चल रहे इन विकास कारियों का स्रे मुख्य मंतली सेमान योगी आदितिनाजी को और उनकी पूरी टीम को मंतली परिश्चत के जदस्यों को चुने हुए जन प्रतिनी दियों को सरकारी मशीन्री से ज़ा जुड़े हुए सभी मुलाजिम को इन सब को इस सफलता के लिए पूरा का पूरा स्रे जाता है जन सेवा के इस एक निश्प प्रयासों के लिए बहुत-बहुत बधाई और शुब कामना है। साथियों, बनारस में शहर्व देहात के इविकास योजना में परेटन भी हो, संस्कृती भी और सडग बिजली पानी भी हरदम प्रयास यही होला कि आपन काशी के हर सक्ष के बावनाओं के अनुरुप ही विकास के पहिया आगे बढ़ेए। इसलिए यह विकास आज अपने आप में इस बात का उधारन है कि बनारस कैसे एक सांथ हर शेत्र में, हर दिशा में तेजी से आगे बढ़ रहा है। मा गंगा की स्वच्चता से लेकर स्वास्त सेवाओं तक रोड और इंफास्ट्रक्चर से लेकर परियतन तक बिजली से लेकर युवाओं के लिए खेलकुत तक और किसान से लेकर गाउं गरीब तक हर खेत्र में बनारस विकास की नई गती प्राप्त किये हुए है। आज गंगा एक्शन प्लांट प्रोजेक्ट के तहट सीवेज ट्रिट्मेंट प्लांट के रिनोवेशन का काम पूरा हो चुका है। साथ ही शाही नाला से अतरिक्त सीवेज गंगा में गिरने से रोकने के लिए डाइवर्जन लाइन का सेलान्यास भी कर दिया गया है। की लागत से खिड़किया घाट को भी सजाया सम्वारा जा रहा है। इहां CNG से नाव भी चलेगी जिससे गंगा में प्रदुषन भी कम होगा। इसी तरह दसास्व में घाट पर तुरिश प्लाजा भी आने वाले दिनों में परियट्रकों की सुविधा और आकर्षन का केंदर बनेगा। इससे घाट की सुद्धरता भी बढ़ेगी जबस्ता भी बढ़ेगी। जो स्थानी चोटे चोटे व्यापार हैं ये प्लाजा बनने से उनकी भी सुविधा और ग्राहक बढ़ेंगे। साथियों मा गंगा को लेकर ये प्रयास ये प्रतिवर्दता काशी का संकल्प भी हैं और काशी के लिए नई संभावनाओं का रास्ता भी यही है। दीरे दीरे यहां के घाटों की तस्वीर बदल रही है। कोरोना का प्रभाव कम होने पर जब परियटों के संख्या और बढ़ेगी तो वो बनारस की और सुन्दर छवी लेकर यहां से जाएंगे। गंगा घाटों की स्वच्चता और सुन्दरी करण के साथ साथ सारनाथ भी नए रंग रूप में निखर रहा है। आज जिस लाइट एंड साउंड प्रोग्राम का लोकारपन किया गया है उससे सारनाथ की भव्यता और अधिक बढ़ जाएगी। भाई और भेनों कासी की एक बड़ी समस्या यहां लटकते हुए बिजली के तारों के जाल की रही है। आज कासी का बड़ा ख्षेत्र बिजली के तारों के जाल से भी मुक्त हो रहा है। तारों को अंडरग्राउंड करने का एक और चरण आज पूरा हो चुका है। केंट स्टेशन से लहुरा बीर, भोजू बीर से महा बीर मंदीर, कचहरी चोरा से भोजू बीर तिरहा, ऐसे साथ रूट्स पर भी बिजली के तारों से अब छुटकारा मिल गया है। इतना ही नहीं, स्मार्ट एलिडी लाइट से गलियों में रोश्नी और सुन्दरता भी फैलेगी, साथ्यो बनारस की कनेक्टिविटी हमेशा से हमारी सरकार की सर्वोच्च प्रात्मिक्ता रही है। काशी वाशियों का और काशी आने वाले हर परियटर, हर सधलू का समय, सड़क जाम में न व्यर्थवो, इसके लिए नए इंफ्रस्टिक्टिर का निर्मान किया जा रहा है। बनारस में आज एरपोर्ट पर सुविधाएं बढ़ रही हैं, बाबतपूर से शहर को कनेक्ट करने वाली सड़क भी अब बनारस की नई पहचान बनी हैं। आज एरपोर्ट पर दो पैसेंजर बॉर्डिंग ब्रीच उसका लोकारपन होने के बाद इन सुविधाओं को और विस्तार होगा। इसलिए भी जरूरी हैं क्योंकि छे वर्स पहले यह आपने मुझे आपके सेवा करने का आउसर दिया, उसके पहले बनारस में हर दिन बारा फ्लाइट चलती थी। आज इससे चार गुणा यानि 48 फ्लाइट चलती हैं, 48 फ्लाइट यानि बनारस में सुविधाएं बढ़ती देख, बनारस आने वाले लोगों के संख्यावी बढ़ रही है। भाईव और बहनों, बनारस में तैयार हो रहा आधुनिक इंफरस्रक्चर, यहां रहने वाले और यहां आने वाले दोनों ही तरह के लोगों का जिवन आसान बना रहे हैं। एरपोर्ट से जुड़ी कनेक्टिविटी के साथ साथ रिंग रोड हो, महमूर गंच मन्डुवाडी फ्राई ओवर हो, एनेट 56 का चावडी करन हो, बनारस आज रोड इंफरस्रक्चर का भी काया कल्ब होते देख रहा है। शहर के भीतर और आसपास के इलाकों में भी सडकों की तस्विर बडली है। आज भी वारा नसी के अलग-अलग शेत्रों के लिए सडक निर्मान कारियोगा का काम शुरू हुआ है। नेशनल हावे, फुलवरिया, लहरतारा मार्क, वरुना नदी और तिन पूल और कई सडकों का निर्मान ऐसे कितने ही काम हैं जो आने वाले समय में बहुत जल्दी पूरे होने वाले हैं। रोडवेज के इस नेटवर्क के साथ साथ बनारस अब वाटर वेज की कनेक्टिविटी में भी एक मोडेल बन रहा है। हमारे बनारस में आज देश का पहला इनलेन वाटर पॉर्ट बन चुका है। भाई और भेनों बीते छे सालों से बनारस में हेल्द इन्फरस्ट्रक्चर पर भी अभूत पुर्व काम हुआ है। और मैं कह सकता हूँ अभूत पुर्व काम हुआ है। आज काशी यूपी ही नहीं बलकि एक तरह से पूरे पुर्वांचल के लिए स्वास्त सुविधों का हब बनता जा रहा है। आज राम नगर में लाल बादूर सास्त्री अस्पताल के मौडनाजेसन से जुड़े कामों के लोकारपन से काशी की इस भूमिका का विस्तार हुआ है। राम नगर के अस्पताल में अब मेकेनाइज लांडरी व्यवस्ति रर्जिस्ट्रेशन काउंटर और कर्मचारियों के लिए आवासिय परिशर जैसे सुविधाय उपलब्द होगी। होमी भावा कैंसर हस्पिटल और पंडित महामना मालविय कैंसर हस्पिटल जैसे बड़े कैंसर इंस्टिटूट यहाँ पहले से ही सेवाएं दे रहे हैं। इसी तरह E.S.I.C. हस्पिटाल और B.H.U. सूपर स्पेशालिटी हस्पिटाल की भी यहाँ गरीब से गरीब साथियों को घर्भवती महिलाओं को बहतर स्वास्त सुविधाय दे रहे हैं। साथियों बनारस में आज जो यह चौँ तरफा विकास हो रहा है हर सेक्टर में विकास हो रहा है उसका पुरवांचल सही पूरे पुर्वी भारत को लाब हो रहा है। अब पुर्वांचल के लोगों को छोटी छोटी जरुरतों के लिए दिल्ली और मुंबई के चक्कर नहीं लगाने पड़ते हैं। बनारस और पुर्वांचल के किसानों के लिए तो स्टोरेज से लेकर ट्रांस्पोर्ट तक की अनेक सुविधाएं बीते सालों में यहां तयार की गई है। इंटरनेश्टल राइस इंस्टिटूट का सेंटर हो, मिल्क प्रोसेसिंग प्रांट हो, पैरिशेबल कार्गो सेंटर का निर्मान हो, ऐसी अनेक सुविधाओं से यहां के किसानों को बहुत लाब हो रहा है। यह भी हमारे लिए गर्व की बात है कि इस साल पहली बार वारनशिक छेत्र से फॉल, सबजी और धान को विदेश के लिए निर्यात किया गया है। किसानों के लिए बनी स्टोरे सुविधाओं को दिस्तार देते हुए, आज कप सेठी में सो मेट्रिक टरन स्टोरेक समता वाले गोदाम का लोकारपन भी किया गया है। इसके अलावा जन्सा में भी मल्ती परपज बीज गोदाम और डिशेमिनेशन सेंटर बनाया गया है। भाईव और भेनों, गाउं, गरीब और किसान, आत्म निर्भर भारत अभ्यान के सबसे बड़े स्तंब भी है और सबसे बड़े लाभारती भी है। हाल में जो कृशी सुधार हुए है, उनसे किसानों को सीधा लाभ होने वाला है। बाजार से उनकी सीधी कनेक्टिविटी सुनिस्चित होने वाली है। किसानों के नाम पर किसानों की महनत को हड़ब जाने वाले बिचोलियों और दलालों को अब सिस्टिम से बाहर किया जा रहा है इसका सीधाला उत्तर पुद्धेश के पुर्वांचल के बनारस के हर किसान को होने वाला है साथियों किसान की तरह ही रेहडी पट्री ठेला चलाने वाले साथियों के लिए भी एक बहुती महत्वा कांक्षी योजना शुरू की गई है आज प्रधान मंत्री स्वनिधी योजना के जरिये रेहडी पट्री वाले भाईयों बहनों को आसान लोन मिल रहा है कोरोना के कारण इनको जो दिक्कत आई वो दूर हो सके उनका काम फिर से शुरू हो सके इसके लिए उन्हें दस हजार रुपिय की लोन सहायता दी जा रही है इसी तरह गाउं में रहने वाले लोगों को गाउं की जमीन गाउं के घर का कानूनी अधिकार देने के लिए स्वामित्व योजना शुरू की गई है गाउं में घर मकान को लेकर जो विबाद होते थे कभी कभी तो मारकाट हो जाती थी कभी अगर गाउं से शादी बहा में गए वापिस आते थे तो कोई और बैस कबजा कर देता था। इन सारे समस्याओं से मुक्ति के लिए ये स्वामित्व योजना से इस योजना से मिले प्रोपर्टी कार्ड के बाद इस प्रकार की मुसीबतों की गुंजाइस नहीं रह जाएगी। अब गाओं के घर या जमीन पर ये प्रोपर्टी कार्ड आपके बाद होने के कारण बैंक से रण मिलना भी आसान हो जाएगा। साथी जमीन पर अवेद कब्जेदारी का खेल भी खत्म हो जाएगा। पुरवान्चल को बनारस को इन योजनाओं को बहुत बड़ा लाब मिलने वाला है। साथियों हमारे सास्त्रों में कहां गया है काश्याम ही काशते काशी। काशी सर्व प्रकाशी का अर्था काशी को काशी ही प्रकाशित करती है और काशी सभी को प्रकाशित करती है। इसलिए आज विकास का जो प्रकास फैल रहा है जो बदलाव हो रहा है ये सब कासी और काशी वाज्चों के आसिरवाद का ही परणाम है काशी के आशिरवाद से ही साक्षाद महादेव का आशिरवाद है और जब महादेव का आशिरवाद है तो बड़े से बड़ा काम भी आसान हो जाता है मुझे विश्वास है कि काशी के आशिरवाद से विकास की ये गंगा ऐसे ही कल-कल करती रहेगी अवीरल बहती रहेगी इनी सुबकामनाओं के साथ आप सभी को एक बार फिर दिपावली गोवर्दन पुजा और भईयय वीज की हार्दिक बढ़ाई और मेरा आप से एक आगर और भी है आजकल आप देख रहे हैं लोकल के लिए वोकल वोकल फॉर लोकल इसके साथ ही लोकल फॉर दिवाली इसके मंत्र को इसकी गुंज चारों तरब अब सुनाई देने लगी है मेरा बनारस के लोगों से भी और देशवाश्यों से भी मेरा कहना है लोकल फॉर दिवाली को खुब प्रमोट करें खुब प्रचार करें हर एक व्यक्ति जब गर्व के साथ लोकल सामान खड़ी देगा लोकल की चर्चा करेगा लोकल प्रोड़क का गवरव करेगा नए नए लोगों तक ये बात पहुचाएगा कि हमारे लोकल प्रोड़क कितने अच्छे हैं कितने शांदार है किस तरह हमारी पहचान है तो ये बातें दूर दूर तक जाएगी इससे स्थानिय पहचान तो मजबुत होगी ही जो लोक इन सामानों को बनाते हैं उनकी दिवाली भी और रोशन हो जाएगी इसलिए मैं देश वाचियों को दिवाली की पुर्व बार बार आग्रह करता हूं कि हम लोकल के लिए आग्रही बने हर कोई भोकल बने लोकल के लिए दिवाली बनाएं लोकल के साथ आप देखिए पूरी अर्थ बवस्ता में एक नई चेतना आजाएगी नई जाना आजाएगी वो चीजें जिसमें मेरे देश वासी के पसीने की महक हो जो चीजें मेरे देश के नवजवानों की बुद्धी शक्ति का परिचायक वो चीजें जो मेरे देश के अनेक परिवारों को नए उमंग और उत्सा के साथ नए संकल्प ले करके अपने कारे का विस्तार करने की ताकत देती है उन सब के लिए एक हिंदुस्तानी के नापे मेरे देश वासियों के प्रति मेरा कर्तव्य बनता है मेरे देश की हर चीज के लिए मेरा कमिट्मेंट बनता है आईए इसी भावना के साथ लोकल के लिए वोकल बने दिवाली लोकल से बनाए और सिर्फ दिये नहीं बनना कुछ लोकों को द्रड़कता है लोकल मतलब दिया ले लो नहीं भाई हर चीज हर चीज कोई ऐसी चीज हो जो बिल्कुर हमारे देश में बनना संभवी नहीं है हम जुरूर बाहर से लेना पड़ेगा मैं ये भी नहीं कहूंगा कि आपके घर में बाहर से कोई चीज पहले लाई हुए है उसको फैंक दो गंगा जी में बहा दो जी नहीं मैं ऐसे नहीं कहता है मैं इतना ही चाहता हूँ मेरे देश के लोग जो पसीना वहा रहे हैं मेरे देश के नौजवान जो अपने बुद्धी शक्ती सामर्थ से कुछन कुछ नए करने की कोशिश कर रहे हैं उनकी उंगली पकड़ना हम सब का दाई तो बनता है उनका हाथ पकड़ना हम सब का दाई तो बनता है उनकी चीजे लेते हैं उनका होसला बुलंद हो जाता है आप देखिए देखते ही देखते विश्वास से भरा हुआ एक नया पूरा वर्ग तयार हो जाएगा जो हिंदुस्तान को नई उंचाईयों पर ले जाने के लिए एक नई शक्ति के रुप में जूड़ जाएगा और इसलिए मैं आज फिर से एक बार मेरे काशी वासियों से जब बात कर रहा हूं तब दिवाली की शुब कामनाओं के साथ साथ काशी से जब मैंने मांगा जो मांगा काशी ने जीव भरकर के मुझे दिया है खुले मन से दिया है लेकिन मैंने मेरे लिए न कभी मांगा है न मुझे कुछ जरूरत रहे ऐसा आपने कुछ बाकी है नहीं रखा है लेकिन मैं काशी के हर प्रोडक्त के लिए, काशी में निर्मान होने वाली हर चीज के लिए गीद गाता हूँ, गौरव करता हूँ, घरगर बात पहुंचाने का प्यास करता हूँ मेरे देश की हर चीज को ये मोका मिले, यही मेरा आगर है फिर एक बार मैं काशी वाश्यों को नमन करते हुए, काशी विश्वनाजी के चरणों में सर जुकाते हुए, काल भैरव को नमन करते हुए, माता अनपूर्णा को प्रणाम करते हुए, आप सबको आने वाले सभी परवों की बहुत बहुत शुप कामनाई देता हूँ, बहु बदो दो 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 आनिवाब